नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं द khabardar news. आइए शुरुआत करते हैं कुछ बड़ी खबरों से। Rewa के Teonthar विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी सिद्धार्थ तिवारी के समर्थन में विधानसभा क्षेत्र के गढ़ी में विशाल जनसभा का आयोजन किया गया, जिसमें दूर दराज से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता व समर्थकों ने आकर कार्यक्रम को सफल बनाया। शिवराज ने संबोधन के साथ डैमेज कंट्रोल करते भी दिखे। ऐसा इसलिए माना जा रहा है क्योंकि सीएम ने सभा संबोधन के साथ Teonthar के वर्तमान विधायक, जो हाल ही में राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की सभा में मंच छोड़ नीचे बैठ गए थे, जिस पर यह बात काफी तूल भी पकड़ ली थी। Teonthar विधानसभा के कांग्रेस प्रत्याशी रमाशंकर सिंह के पक्ष में कांग्रेस पार्टी के पूर्व नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह राहुल ने Teonthar के गुलाला मैदान में विशाल जनसभा को संबोधित किया और कांग्रेस प्रत्याशी रमाशंकर सिंह के पक्ष में मतदाताओं से वोट करने की अपील करी और भाजपा पर जमकर बरसे। कहा कि शिवराज सिंह जी 10 दिन और उड़न खटोला से फिर तो भाजपा की सरकार जानी ही है। mauganj जिले में चुनावी चेकिंग के दौरान लाखों रुपए की देवी व देवताओं की मूर्तियां बरामद की गई हैं। बताया गया कि उत्तर प्रदेश के बनारस से मध्य प्रदेश के mauganj व Rewa जिले में खेप आ रही थी। इसी बीच मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने हनुमना बॉर्डर में चेकिंग लगाई। चार पहिया वाहन की 16 नग गणेश प्रतिमा, 16 नग लक्ष्मी जी की मूर्ति व 400 नग अंगूठी चार पहिया वाहन से बरामद की गई हैं। सतना शहर के semariya चौक के पास अज्ञात बदमाशों ने स्कॉर्पियो में रखे 3,30,000 रुपए पार कर दिए। वाहन मालिक स्कॉर्पियो को पार्क कर मंदिर में दर्शन करने गया था, लौट कर आया तो गाड़ी से रुपए गायब थे। सतना शहर में कोलगवा थाना अंतर्गत semariya चौक स्थित हनुमान मंदिर के पास बदमाशों ने कंप्यूटर और मोबाइल शॉप संचालक संदीप सिंह के 3,30,000 रुपए उसकी कार के अंदर से उड़ा लिए। कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी चुनाव प्रचार करने सतना आएंगे। उनके सतना आगमन के एक दिन पहले उनकी बहन प्रियंका वाड्रा भी पीसीसी चीफ कमलनाथ के साथ कुछ समय के लिए सतना पहुंचेंगी। सतना दौरे के बारे में जानकारी देते हुए राष्ट्रीय सचिव सीपी मित्तल ने दावा किया कि माहौल कांग्रेस के पक्ष में है। कांग्रेस विंध्य की 70% सीटें जीतकर इस बार प्रदेश में कमलनाथ के नेतृत्व में सरकार बनाएगी। कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव सीपी मित्तल ने केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया पर हमला बोलते हुए उन्हें सत्ता का लालची बताया है। सतना में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस नेता मित्तल ने कहा कि सिंधिया को सिर्फ सत्ता का मोह है, वो आज कुछ भी कहे लेकिन जिस थाली में खाते हैं उसी थाली में छेद करने की सिंधिया पारिवारिक परिपाटी है। उज्जैन शहर के चिमनगंज मंडी थाना क्षेत्र अंतर्गत आगर मार्ग पर कृषि उपज मंडी में सोमवार को सुबह बड़ी संख्या में किसान समृद्धि केंद्र पर खाद लेने पहुंच गए। वहां खाद नहीं मिलने पर किसानों ने हंगामा करते हुए मंडी गेट के बाहर चक्का जाम कर दिया। खाद के लिए परेशान हो रहे किसानों का सब्र आज टूट गया और उन्होंने प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी करते हुए हंगामा करते हुए मंडी गेट के बाहर चक्का जाम कर दिया।
पूर्व केंद्रीय मंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश आज जबलपुर पहुंचे, जहां उन्होंने भारतीय जनता पार्टी पर जमकर हमला बोला। जयराम रमेश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर यह तक कह डाला कि वो दो घोड़े में सवार हैं, एक घोड़ा ईडी है तो दूसरा घोड़ा सीबीआई। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अब ईडी और सीबीआई से केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के बेटे के खिलाफ भी जांच करवानी चाहिए। ग्वालियर आए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने विधानसभा 14 ग्वालियर ग्रामीण से भाजपा प्रत्याशी भारत सिंह कुशवाहा के समर्थन में चुनावी जनसभा की है। ग्वालियर ग्रामीण के हाथीखाना में जनसभा में राजनाथ सिंह ने कांग्रेस की चुटकी ली है। उन्होंने कहा कि हम यानी भाजपा चंद्रयान मंगलयान लॉन्च कर रही है, जबकि कांग्रेस राहुल यान लॉन्च नहीं कर पा रही है। जबलपुर पूर्व से मैदान में उतरे भाजपा प्रत्याशी अंचल सोनकर के खिलाफ बेलगाम व एआईएमआईएम के प्रत्याशी गजेंद्र सोनकर के खिलाफ हनुमान ताल थाने में आचार संहिता का उल्लंघन करने के तहत मामला दर्ज किया गया है। हनुमान ताल पुलिस ने बताया कि एआईएमआईएम प्रत्याशी ने ई रिक्शा में बैनर पोस्टर लगाकर 40 से 50 कार्यकर्ताओं के साथ रैली निकाली। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.